Hello guys, welcome to MKS tutorials. इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे residue theorem के बारे में, और ये residue theorem होता क्या है एक बार देख लेते हैं। If f of z is analytic in a closed curve C except at finite number of singularity points within C, then integral under the curve C f of z dz equals to 2 pi I into sum of the residues at the singular points within C। यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपको जो निकालना है इंटीग्रल की वैल्यू है ना, वो क्या होगा आपका 2 pi I into sum of residues at the singular points within C। Singular points होता है कि आपको पहले बता चुका हूँ मैं। ओके, तो यहाँ पे देख लो बोल क्या रहा है। मान लो आपके पास कोई कर्व दिया हुआ है, है ना, और वहाँ पे कुछ पॉइंट्स ऐसे, मान लीजिए अपना क्या A1 है, यहाँ पर अपना दिया हुआ पॉइंट A2, ये आपको मान लो क्या है पॉइंट आपका A3 है। ये तीन ऐसे पॉइंट जहाँ पे क्या है ये Singularity पॉइंट्स हैं, ठीक है। और ये अपना क्या है कर्व C है। तो हमको करना क्या है, अगर इसको निकालना है तो हम क्या करेंगे, इन सभी पॉइंट्स के अबाउट का Residue निकालेंगे, उसको हम 2 पाई आई से जब मल्टीप्लाई करेंगे then only we will get the value of this integral. तो यहाँ पे 2 pi I into residue at f of a1 plus residue of f of a2 है ना, ये सब निकालेंगे। जितने भी आपको पॉइंट्स Singularity पॉइंट्स मिलेंगे सभी के अबाउट निकालना है। और इस वीडियो बस आपको इतना ही बता रहा हूँ। अगले वीडियो में जो हम लोग डिस्कस करेंगे बेसिकली कि ये रेसिड्यूज़ का जो फॉर्मूले होते हैं वो कौन सा यूज़ अपने को करना है। यहाँ पे दो टाइप के फॉर्मूले बेसिकली होंगे, आपको मैं बताऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो इस वीडियो बस इतना ही है। Thank you.